हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने मोबाइल में c language के प्रोग्राम को कैसे रन कर सकते हैं। इसके लिए मैंने सबसे बेस्ट थ्री compiler चूज़ किए हैं, जिन्हें हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल से ही यूज़ कर सकते हैं और अपने किसी भी c language के प्रोग्राम को अपने एंड्रॉयड मोबाइल में रन कराकर चेक कर सकते हैं। इन तीनों ऐप्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। और वीडियो को पूरा देखना कि हर compiler के अलग अलग फीचर मैं आपको वो भी बताऊंगा। चलिए ये सबसे पहले हम प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। प्ले स्टोर में हम सर्च करेंगे डी कोडर। हम जैसे यहाँ पर डी कोडर टाइप करेंगे, ये ऑटोमेटिक नीचे हमें सजेशन करेगा कि D coder compile I D E। इस पर हम इसे हम इंस्टॉल करेंगे। मेरे में पहले से इंस्टॉल है, आप इसे इंस्टॉल करके कर लेंगे। 4.2 की इसकी रेटिंग है और वन मिलियन प्लस लोगों ने इसे डाउनलोड किया हुआ है और इस पर कमेंट भी अच्छे आए हुए हैं। तो हम अब इस ऐप को ओपन करते हैं। जैसे आप इसे ओपन करेंगे, मैंने इसमें लॉगिन किया हुआ है, लेकिन आपको ये लॉगिन के लिए बोलेगा। आपने अपनी आईडी डालनी है और आपने इसमें लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आप नीचे देखेंगे, नीचे स्टार्ट कोडिंग लिखा हुआ है, उस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे ये हमें बोलेगा कि क्रिएट कोड, यानी कि हम नई फाइल बना सकते हैं। अपलोड ये से हम अपनी पुरानी फाइल को इसमें ओपन कर सकते हैं। हमने फाइल को सिलेक्ट किया है, न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। यहाँ पर आप सी प्लस प्लस, जावा और H T M L, Python, P H P, Ruby, R language, ये सब के आप यहाँ पर प्रोग्राम लिख सकते हैं। इसके हमें तो लेकिन c language के लिए चाहिए, तो हम इसमें c language सेलेक्ट करेंगे। c language सेलेक्ट करने के बाद हम इसमें नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अभी c language सेलेक्ट करेंगे, अभी हम c language, हाँ ये रहा c language हमने सेलेक्ट किया और इसको हमने नेक्स्ट किया। नेक्स्ट करते ही नेक्स्ट पेज पर हमें ये फाइल का नेम डालने के लिए बोलेगा। यहाँ पर हमें फाइल का नेम डालना है। हमने यहाँ पर लिखा tech dot C. Tech dot C के बाद हमें क्रिएट फाइल पर क्लिक करना है। हम जैसे ही क्रिएट फाइल पर क्लिक करेंगे तो ये हमारी ये बोल रहा है फाइल एग्जिस्ट। इस नाम से हमने पहली फाइल बनाई हुई है, इसीलिए हम इसे पूरा टेक्निकल कर देते हैं। टेक्निकल के बाद हम इसे क्रिएट फाइल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ये हमारी फ़ाइल क्रिएट हो चुकी है। अब हम, आप देख रहे हो यहाँ पर ऑटोमेटिक ही एक कोड लिखा हुआ आएगा, जिसमें आप हेलो वर्ल्ड प्रिंट करा सकते हैं जिससे। अभी हम इसे रन कराएंगे। रन कराने के लिए हमारे पास नीचे एक ब्लू कलर का बटन दिया गया है, इससे हम प्रोग्राम को रन करा सकते हैं। यहाँ पर इसमें एक अपना कीबोर्ड भी आता है जो मैंने पहले ही सिलेक्ट किया हुआ है, आप इसे भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसमें क्या ऑप्शन एक्स्ट्रा मिलेगा आपको, ये देखिए आप स्क्रीन पर। इसमें सिलेक्ट ऑल जो सबसे पहला ऑप्शन है सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद आपको कॉपी का ऑप्शन मिलेगा, कट का, पेस्ट का, अंडू, रीडू और अलाइन का ऑप्शन भी मिलेगा आपको इसमें। और आप कीबोर्ड की सेटिंग भी कर सकते हो। जो नेक्स्ट बटन है हमारा, इससे हम कलर इंसर्ट करा सकते हैं। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है सर्च का। इसमें जाकर आपको अगर प्रोग्राम में कोई हेल्प चाहिए गूगल से, अगर आपको कुछ भी गूगल पर सर्च करना है तो आप इसमें जाकर सर्च बटन पर क्लिक करके आप इसमें गूगल पर सर्च कर सकते हैं। जैसे हमें कोई प्रोग्राम से रिलेटेड कोई हेल्प चाहिए हो तो हम गूगल पर डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं। अब हम इस प्रोग्राम को जैसे ही रन करते हैं, इसमें ये एक एरर शो कर रहा है नीचे। ऊपर हमने कोड में एक सिक्स एक्स्ट्रा ऐड किया हुआ है, उसको हम डिलीट कर देंगे। डिलीट, सॉरी, ये सर्च में सिलेक्ट हुआ था, ऊपर सिलेक्ट करेंगे और अब हम डिलीट बटन को प्रेस करेंगे एक बार। ये हमने डिलीट कर दिया। हाँ, ये अब डिलीट हो गया। अब हम इसको दोबारा अनडू कर देंगे।
हम दोबारा से इसको ब्रैकेट को लगा देंगे वहीं पर। और अब हम कोड को जैसे ही रन करेंगे, ये हमारा हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया है।
नीचे दिए गए कॉपी बटन से हम जो हमारी आउटपुट आएगी उसे हम कॉपी कर सकते हैं। अभी मैंने आउटपुट को कॉपी किया है और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँगा। आप देख रहे हैं जो हमारी आउटपुट आई थी हमने उसे कॉपी किया था वहाँ से। नेक्स्ट ऐप के लिए हम दोबारा प्ले स्टोर पर जाएंगे और प्ले स्टोर पर हम लिखेंगे।
अब हम प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे कोडिंग सी। ये ऐप भी हमने पहले इंस्टॉल की हुई है, आप इसे इंस्टॉल कर लेना। मैं इसे ओपन करता हूँ।
इस ऐप को 4.2 की रेटिंग मिली हुई है।
इसके भी कमेंट मैंने चेक किए हुए हैं, कमेंट अच्छे कमेंट हुए हुए हैं। लेकिन अभी हम ऐप को ओपन करते हैं। ऐप को ओपन करेंगे, जैसे ही ऐप को ओपन करेंगे ये कुछ फाइलें डाउनलोड करेगा आपके लिए। इसमें मेरे पास ये पहले ही डाउनलोड हुई हुई है। अभी इसमें ऑटोमेटिक ही ये कोड मिलता है हमको जब भी हम कोई फाइल क्रिएट करते हैं। तो हम मेन्यू में जाकर इसे रीसेट भी कर सकते हैं, और अगर आप इसी कोड को एडिट करना चाहते हैं तो इसी कोड को एडिट भी कर सकते हैं। और इसमें भी ये नीचे देखेंगे आप कीबोर्ड के बिल्कुल ऊपर और प्रोग्राम के नीचे टैब और करली ब्रैकेट्स, कॉमा, ये सभी ऑप्शन यहीं पर दिए हुए हैं। अंडू, रीडू और अप डाउन, लेफ्ट राइट, और ये कुछ सिंबल्स दिए हुए हैं जो हमें प्रोग्रामिंग में यूज़ आते हैं। ये जो हमने वो कीबोर्ड डाउनलोड किया था वो ऑप्शन यहाँ पर भी है, इसमें यूज़ कर सकते हैं हम। सेम उसी तरह से सभी ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। अभी हम अपना इसे प्रोग्राम को रन कर कर देखते हैं। हमने प्रोग्राम को रन किया जैसे ही ये हमारा हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया है। इसमें सबसे ऊपर रन का ऑप्शन दिया हुआ है। अभी हम हेलो वर्ल्ड की जगह कुछ और एडिट कर देते हैं। हेलो वर्ल्ड की जगह हम अपने चैनल का नाम लिख देते हैं Technical Aryaji. अभी इसे रन कराएंगे। आप देख रहे हैं कि Technical Aryaji यहाँ पर इसने प्रिंट करा दिया है। अब हम अब हम अपनी नेक्स्ट ऐप, ऐप देखेंगे जो मेरी फेवरेट ऐप है और मुझे बहुत अच्छी लगती है। इसके लिए हम प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाकर हमें यहाँ पर सर्च करना है CPP Droid। तो चलिए सबसे हम पहले हमने प्ले स्टोर ओपन किया और यहाँ पर हम लिखेंगे CPP Droid और इसे जैसे ही हम सर्च करेंगे सबसे ऊपर ही हमारी ऐप शो हो जाएगी। सॉरी, मैंने नेट नहीं ऑन किया हुआ है। मैंने जैसे ही नेट ऑन किया रीट्राई करिए और अभी हमारी ड्रॉइड ऐप जो है हमारी वो शो हो गई है। मैंने पहले इंस्टॉल की हुई है, आप इसे इंस्टॉल कर लेना। और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर डायग्नोज, एनालाइज और नेविगेटर और एडिटर का ऑप्शन मिले हुए हैं। ऊपर सेव है और हम थ्री डॉट्स पर क्लिक कर कर सेटिंग भी कर सकते हैं इसकी। न्यू ऐप के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, न्यू फाइल में जाएंगे। न्यू फाइल पर आप यहाँ पर नई फाइल का नाम दे सकते हैं। टेक्निकल मैंने दे दिया, टेक्निकल डॉट सी। ये सी की जो फाइल बनती है उसकी एक्सटेंशन है, ये तो आपको मालूम ही होगा।
ये कोड मैंने पहले ही कॉपी किया हुआ था और मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट किया और पेस्ट करने के बाद इसे हम सेव कर देंगे ऊपर से। सेव के बाद हमें इसे कंपाइल करना होगा। कंपाइल के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे हम इसे कंपाइल करेंगे उसके बाद अब हम इसे रन कर सकते हैं। अब हमने जैसे ही प्रोग्राम को रन किया, हमारा Technical Aryaji इसने प्रिंट करा दिया। अब इसमें एक ऑप्शन जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसमें आप जैसे ही कोई भी मिस्टेक करोगे या कोई भी एरर टाइप करोगे तो आपको साथ के साथ ही नीचे डायग्नोज में वो शो हो जाएगा। जो मुझे इसका ये फीचर बहुत ही अच्छा लगा। अभी आप देख रहे होंगे नीचे कोई एरर नहीं है। अब हम प्रोग्राम को रन करा सकते हैं, लेकिन जैसे ही मैं नीचे कोई मिस्टेक करता हूँ वो हमें साथ के साथ डायग्नोज मैसेज में शो कर जाएगा।
वीडियो के आखिर तक बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।